चलिए तो थोड़ा बहुत हम होमवर्क पहले डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है? तो जो आपका होमवर्क था, सबसे पहले एग्जांपल से स्टार्ट करते हैं। एग्जांपल 8.6 था, एग्जांपल 8.7 है। 8.6 में इतना कुछ है नहीं, सिंपल ही आपको दे रखा है। एटीन किलोमीटर पर आवर है, थर्टी सिक्स किलोमीटर पर आवर है। तो ये आपको एक यू दे रखा है, दोनों टू से सेपरेटेड है। तो एक आपको यू दे रखा है, आपको वी दे रखा है। तो यू जो दे रखा है और वी दे रखा है, दोनों को पहले आप मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके। फिर वो बोल रहा है एक्सेलरेशन निकालिए, एक्सेलरेशन आपका निकल आएगा। फिर बोला है डिस्टेंस निकालिए। अब देखिए डिस्टेंस में आपको टाइम दे रखा है तो सेकंड equation of motion लग जाएगी, ये तो सिंपल था। अब एट पॉइंट एग्जाम्पल 8.7 जो है उसमें एक आ, आपका पॉइंट है जो आपको ध्यान रखने का है कि जब आपको अपोजिट, आपको एक्सेलरेशन की वैल्यू दे रखी है, पर वो दे रखी है positive of metre per second, six metre per second square, but आगे उसने लिख दिया in the opposite direction of the motion. जब उसने ये लिख दिया ना अपोजिट डायरेक्शन ऑफ मोशन, तो इसका मतलब ये है कि असल में वो जो आपको एक्सेलरेशन दे रखा है वो एक्सेलरेशन ना होके रिटार्डेशन है, minus of metre per second. जब भी अपोजिट डायरेक्शन ऑफ मोशन अगर बोल दे तो ये आपका रिटार्डेशन दे रखा है। बस इसमें यही कैच था, बाकी तो सिंपल ही है, आपको फॉर्मूला वॉर्मूला लगाना है। चलिए तो अनसॉल्व क्वेश्चन पहले कर लेते हैं। तो अनसॉल्व क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर टू हमने कर लिया था, क्वेश्चन नंबर थ्री से करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है page number one zero one hundred ten, ठीक है, इन टेक्स्ट क्वेश्चन है। कहता है trolley while going down incline in in an inclined plane has an acceleration of, आपको एक्सेलरेशन दे रखा है, एक्सेलरेशन कितना दे रखा है, टू सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि हम जब इसको ऊपर ले आएंगे तो हम इसे two centimetre second minus two भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको दे रखा है what will be the velocity three second after the start. अब देखिए आफ्टर द स्टार्ट है, ये एक कीवर्ड है, तो आफ्टर द स्टार्ट का मतलब होता है यू आपका ज़ीरो है और आपको वेलोसिटी निकालनी है, तो कौन सी, सिंपल we ही निकालनी होगी जब आपको यू नहीं दिए, यू दे रखी है और वी ही निकालनी होगी, ठीक है। फिर टाइम आपको दे रखा है टेन सेकेंड्स। अब आप क्या करेंगे, अब सबसे पहले तो एक्सेलरेशन आपको अटपटा सा लग रहा होगा सेंटीमीटर पर पर सेकेंड स्क्वायर, तो आप क्या करिए यहाँ पे एक्सेलरेशन लिखिए ट्वेंटी सेंटीमीटर, यहाँ पे सेकेंड स्क्वायर आपको कन्वर्ट करना है। तो पहले सेंटीमीटर को मीटर में कर लेते हैं, तो सेंटीमीटर को मीटर में कैसे करते हैं, डिवाइडेड बाय हंड्रेड। तो यहाँ से मैंने हंड्रेड डिवाइड कर दिया, ये आपका मीटर बन गया अब, और यहाँ पे सेकेंड स्क्वायर था ही। अब सेकंड को तो सेकंड में ही रखना है, चेंज तो करना नहीं है, तो बस आप इसको सॉल्व कर लीजिए, ये आपका बन जाएगा zero point zero two Metre per second square. ये आपका निकल के आ गया एक्सेलरेशन। अब एक्सेलरेशन निकल गया, we, you निकल गया और टाइम आपको दे रखा है। आपको क्या निकालना है, वी। तो वी निकालने के लिए सिंपल फर्स्ट लिख लेते हैं, according to the first equation of motion. First equation of motion क्या होती है, v equals to U plus A T. तो v आपको निकालना है, u आपको दे रखा है ज़ीरो, एक्सेलरेशन अभी आपने निकाला zero point zero two and time आपको टेन दे रखा है। तो सिंपल v आपका आ गया zero point two metre per second, ये आपका निकल कर आ गया। ठीक है, ज़ीरो पॉइंट टू कैसे आया, जब आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू को मल्टीप्लाई कर रहे हैं टेन से, तो ये पॉइंट हटाइए, यहाँ पे हंड्रेड, दो ज़ीरो की वजह से, दो डेसिमल के बाद दो, दो न्यूमेरिक वैल्यू है, इसकी वजह से हंड्रेड आया, एक टेन से ही कैंसिल हो गया, तो ये जो टू था ये आपका बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू। ठीक है, तो आपका आ गया वी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fourth, page number one hundred ten. Question number fourth क्या कहता है, a racing car has a uniform acceleration. आपको एक्सेलरेशन दे रखा है कितना, फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, what will be, what distance will it cover in ten seconds. आपको डिस्टेंस निकालना है और टाइम दे रखा है आपको ten seconds after the start. अब आफ्टर द स्टार्ट आ गया मतलब आपको एक हिडन कीवर्ड है, यानी कि जिसका मतलब है यू आपको ज़ीरो दे रखा है। नाउ अब क्या करना है, आपको डिस्टेंस निकालना है। तो डिस्टेंस निकालने के लिए अगर हम, आपको पता है दो फॉर्मूले होते हैं, एक तो है first equation, sorry second equation, और एक है थर्ड इक्वेशन। सेकंड हम कब यूज़ करते हैं, जब आपको टाइम दिया हो, और थर्ड जब आपको टाइम नहीं दिया हो। तो अब यहाँ पे आपको टाइम दे रखा है, तो जब टाइम दे रखा है आप सेकंड यूज़ करिए। तो सेकंड का फॉर्मूला क्या होता है, S equal to U T plus half A T square. ठीक है, ये हाफ ए टी स्क्वायर आ गया। तो एस इक्वल टू you आपको क्या दे रखा है, zero into T plus half A, A आपको फोर दे रखा है, टी आपको टेन दे रखा है, तो टेन दो बार लिख लीजिए क्योंकि स्क्वायर है। ठीक है, तो ये तो पूरा ज़ीरो आ गया, ज़ीरो प्लस इसको कैंसिल करिए, टू वन ज़ा टू टू ज़ा, ये आ गया टू हंड्रेड। तो सिंपल डिस्टेंस आपका आ गया टू हंड्रेड मीटर। ठीक है, आया समझ? चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number fifth, page number one hundred ten. ये इस टाइप के क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फिफ्थ वाला। A stone is thrown in vertically upwards. अब देखिए वर्टिकली अपवर्ड्स आ गया, वर्टिकली अपवर्ड्स देखिए कीवर्ड में क्या मतलब था वर्टिकली अपवर्ड्स का, या अपवर्ड्स जब भी आए तो उसका मतलब है कि आपका v, v की वैल्यू ज़ीरो दे रखी है।
ठीक है, vertically upwards with the velocity. अब देखिए जो वेलोसिटी आपको दे रखी है, जब v ज़ीरो है तो दूसरी वेलोसिटी आपको दे रखी होगी, वो दे रखी है फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। If the acceleration of the stone during the motion is ten, आपको एक्सेलरेशन दे रखा है टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। In the downward direction what, uh, what, what will be the height attained by the stone and how much time will it take to reach there. Okay, तो आपको देखिए सबसे पहले तो निकालना है हाइट कि कितना हाइट। देखिए पहले क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन का मतलब ये है कि एक लड़का है, उसने स्टोन नीचे से ऊपर फेंका, तो जब उसने कितनी वेलोसिटी से फेंका, उसकी इनिशियल वेलोसिटी थी फाइव मीटर पर सेकेंड। अब हम देखिए जब भी मैंने ये बोला कीवर्ड्स अपवर्ड, अपवर्ड जब भी आए तो आप ज़ीरो लेंगे। तो ज़ीरो क्यों ले रहे हैं उसका भी रीज़न समझ लीजिए कि असल में क्या हो रहा है, जब स्टोन ऊपर जा रहा है तो कुछ पॉइंट एक ऐसा होगा जहाँ पे स्टोन की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और वो वापस नीचे आने लग जाएगा, ठीक है। तो वो जो पॉइंट है वो पॉइंट होगा आपका v, जहाँ पे आपकी जो फाइनल वेलोसिटी है वो आपकी ज़ीरो हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, वो जो पॉइंट है जहाँ पे आपका ज़ीरो हो जाएगी v की वैल्यू, वहाँ से लेकर यहाँ तक आपको हाइट मेजर करनी है कि कितना ऊपर जाएगा। अब देखिए हाइट मेजर कर रहे हैं तो मतलब कि एक तरीके से डिस्टेंस ही है, ठीक है। हाइट का मतलब एक तरीके से डिस्टेंस ही मेजर कर रहे हैं कि वो असल में स्टोन कितना डिस्टेंस चला, ठीक है। और डिस्टेंस को हम एस से डिनोट करते हैं। तो डिस्टेंस जब आपको मेजर करना है तो आ, सबसे पहले देखिए डिस्टेंस मेजर करने के लिए दो, second equation and third equation. यहाँ पे टाइम आपको दिया है, नहीं दिया, तो आप थर्ड इक्वेशन यूज़ करेंगे। तो according to the third equation of motion क्या होती है, v square minus U square equal to two A S, ठीक है। अब v आपको क्या दे रखा है, v आपको ज़ीरो दे रखा है, u आपको फाइव होल स्क्वायर, एक्सेलरेशन आपको टेन और s आपको निकालना है। तो इसको सॉल्व करिए तो minus twenty five twenty into S, तो s आपका आ जाएगा। अच्छा, आपने एक चीज़ यहाँ पे ध्यान नहीं दी, जब एक तरीके से जब आ, आपका जो स्टोन है, स्टोन आपका किस डायरेक्शन में जा रहा है, इस डायरेक्शन में, और आपको जो एक्सेलरेशन दे रखा है, एक्सेलरेशन किस डायरेक्शन में दे रखा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन, है ना। तो एक्सेलरेशन आपको दे रखा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, यानी कि एक्सेलरेशन आपको डाउनवर्ड मतलब अपोजिट डायरेक्शन में दे रखा है। तो अपोजिट डायरेक्शन में अभी हमने डिस्कस करा था कि जब भी कभी भी आपको अगर एक्सेलरेशन के आगे लिखा हो अपोजिट डायरेक्शन, ठीक है, तो अपोजिट डायरेक्शन का मतलब है कि वो असल में आपको नेगेटिव दे रखा है, ठीक है, तो एक्सेलरेशन आपको एक तरीके से नेगेटिव दे रखा है, ठीक है ना। क्यों समझ आया क्यों? इसीलिए है क्योंकि स्टोन आप ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, बट आपको जो एक्सेलरेशन की वैल्यू दे रखी है वो दे तो पॉजिटिव रखी है ten metre per second square, but hidden चीज़ क्या है, उसने बोल दिया डाउनवर्ड डायरेक्शन। अब डाउनवर्ड डायरेक्शन आपको पता होना चाहिए कि भाई आपका स्टोन अपवर्ड जा रहा है, आपकी डाउनवर्ड डायरेक्शन है मतलब कि अपोजिट डायरेक्शन हो गई, और अपोजिट डायरेक्शन जब होती है एक्सेलरेशन की तो हम नेगेटिव साइन लेते हैं, ठीक है। तो हमने नेगेटिव लिया, ये माइनस ट्वेंटी यहाँ से कैंसिल हो गया, S equal to twenty five by twenty यानी कि फाइव बाय फोर। ये इसको आप सॉल्व करेंगे डेसिमल में, जो भी आएगा डैश मीटर, ये खुद सॉल्व करेंगे आप, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया आपका फिफ्थ क्वेश्चन। अब फिफ्थ क्वेश्चन के बाद आते हैं आपकी बैक एक्सरसाइज के question number fourth. Back exercise का question number fourth motor boat वाला है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, पेज नंबर 112। ओ, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड। आपके इसमें आपको टाइम, आपने अभी तो डिस्टेंस निकाला है, आपको टाइम भी निकालने के लिए बोला था कि how much time will it take to reach there, है ना। तो जब आपको ये टाइम निकालना है तो टाइम निकालना कोई बड़ी बात थोड़ा ना है। आपको पता है कि भाई v equals to first equation of motion, v equals to u plus a t होता है, ठीक है। V आपको ज़ीरो दे रखा है, u आपको फाइव दे रखा है, ये एक्सेलरेशन माइनस टेन है और टाइम आपको निकालना है। तो इस s को क्या करिए, इसको फाइव को वहाँ भेजेंगे तो माइनस फाइव हो जाएगा ये, यहाँ पे माइनस टेन टी, ठीक है। तो टी आपका आ गया minus five divided by minus ten, minus से माइनस कैंसिल, ये आपका आ गया ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड्स, ठीक है। तो टाइम भी निकालना था, मैं भूल गया था कि भाई टाइम भी निकालना है, तो ये टाइम भी निकल के आपका आ गया। और यहाँ से जब आप डिस्टेंस की वैल्यू निकालेंगे तो डिस्टेंस भी आपका आ गया कि कितना, डिस्टेंस का मतलब है बेसिकली कितना हाइट उसने, मैक्सिमम हाइट उसकी कितनी गई, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। Question number fourth, page number one one two. अब देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ये मोटर बोट वाला क्वेश्चन है, ठीक है। अब motor boat starting from rest, तो स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट कीवर्ड आ गया भैया, तो सीधा u equals to zero metre per second. Starting from rest on a lake accelerates in a straight line at a constant rate of, अब देखिए ये आपको दे रखा है, तो ये इसकी यूनिट देख के आप पहचान सकते हैं कि असल में ये आपको क्या दे रखा है, एक्सेलरेशन थ्री पॉइंट ज़ीरो दे रखा है, जिसका मतलब क्या है, एक तरीके से थ्री है, ठीक है, क्योंकि पॉइंट के बाद ज़ीरो की, पॉइंट के बाद अगर ज़ीरो लगाए तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। फॉर एट सेकेंड्स, तो टाइम भी आपको दे रखा है एट सेकेंड्स। अब देखते हैं निकालना क्या है। How far does the boat travel during this time. आपको क्या करना है, आपको डिस्टेंस निकालना है। How far मतलब कितना दूर जाएगी, तो कितना दूर में तो डिस्टेंस ही आता है, ठीक है। तो डिस्टेंस निकालने के लिए टाइम दे रखा है, तो सेकेंड इक्वेशन लगा लेंगे, S equal to U T plus half A T square, ठीक है।
तो एस आपको क्या दे रखा है, एस तो निकालना है, यू आपको ज़ीरो दे रखा है, तो जिसकी वजह से इसके साथ मल्टीप्लाई करके ओवरऑल ज़ीरो आ जाएगा। हाफ एक्सेलरेशन आपको थ्री दे रखा है, टाइम आपको एट दे रखा है, एट का स्क्वायर। तो सिंपल बस आपको सॉल्व करना है, सॉल्व करिएगा आप, इंटू थ्री और eight into eight, two four ज़ा एट, ठीक है। इसको सॉल्व करिएगा तो जो भी आपका आंसर आएगा खुद सॉल्व करके पीछे चेक करिएगा कि भाई कितना आ रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन फोर्थ। अब आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंथ पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ मैं बाद में टेकअप करूँगा, इसमें थोड़ा सा बढ़िया सा कॉन्सेप्ट ठीक है, वो मैं बाद में कभी टेकअप करूँगा। Question number seventh, page number one one three. ये दो ही क्वेश्चन है आपके स्टोन से रिलेटेड, मतलब स्टोन बोलो या बॉल बोलो, जिसमें आपका ध्यान से आपको पढ़ना है। अब बॉल इज़ जेंटली ड्रॉप्ड, ठीक है, जब भी बोले ड्रॉप्ड तो ड्रॉप्ड का मतलब आपको पता है क्या है, ड्रॉप्ड मतलब यू की वैल्यू ज़ीरो कर दो, ठीक है। फ्रॉम अ हाइट, अब देखिए आपको हाइट दे रखी है, तो हाइट का मतलब हम डिस्टेंस बता ही दिया है हमने कि भाई डिस्टेंस भी बोल सकते हैं हम, तो डिस्टेंस मतलब आपको एस दे रखा है, एस कितना दे रखा है, एस दे रखा है आपको ट्वेंटी मीटर, ट्वेंटी मीटर है। If its velocity increases uniformly at the rate of, अब देखिए आपको मीटर पर सेकंड स्क्वायर दे रखा है, तो इस यूनिट देख के तो आपको समझ ही आ रहा होगा कि असल में क्या दे रखा है, एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन भी आपको दे रखा है ten metre per second square. What velocity will it strike the ground after what time it strike the ground. Okay, तो आपको ये निकालना है कि किस वेलो-, सबसे पहले तो वेलोसिटी निकालनी है कि कितनी वेलोसिटी से वो ग्राउंड में टच करेगा और कितने टाइम पे वो ग्राउंड को टच करेगा। तो सबसे पहले तो ये बात आती है कि असल में जब आपको, अ, वेलोसिटी उसने बोला तो वेलोसिटी you आपको दी हुई है, तो ऑब्वियसली हमें वी निकालनी है, ठीक है। और, अ, जब वी आपको निकालनी है तो जो आपको टाइम निकालना है, टाइम आपको, अ, टाइम निकालना है साथ साथ कि कितने टाइम में वो टच करेगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। अब देखिए आपको डिस्टेंस भी दे रखा है पर टाइम नहीं दे रखा, तो अब वी निकालना है, तो वी निकालने के लिए हम थर्ड इक्वेशन यूज़ कर सकते हैं। थर्ड equation of motion क्या होती है, V square minus U square equal to two A S. V, V आपको क्या दे रखा है, वी तो आपको निकालना है, यू आपको ज़ीरो दे रखा है, ए एक्सेलरेशन आपको टेन दे रखा है, एस, एस आपको ट्वेंटी दे रखा है, ठीक है।
तो ये आपका सिंपल we square बन गया। अब इसको करेंगे तो ये आ गया forty forty into ten four hundred four hundred आ गया। तो वी को करेंगे तो ये under root of four hundred यानी कि आपको वी निकल के आ गया ट्वेंटी इसका रूट होता है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो वी तो आपने निकाल लिया, एक पार्ट आपका सॉल्व हो गया। अब आपको निकालना है टाइम। तो टाइम निकालने के लिए देखिए, टाइम निकालने के लिए v equals to U plus A T भी आप ले सकते हैं और साथ ही साथ आप s equal to U T plus half A T square भी ले सकते हैं। बट इसमें दिक्कत क्या है, यहाँ पे देखिए क्वाड्रेटिक बन जाएगी आपकी इक्वेशन, बट यहाँ पे आपकी लीनियर रहेगी। तो लेट से हम दोनों से एक बार निकाल के देखते हैं। तो v, v आपका क्या है ट्वेंटी, u क्या है आपका, u आपका आ रखा है ज़ीरो, एक्सेलरेशन आपको दे रखा है टेन, शायद टेन ही है, हाँ टेन है, और टाइम आपको दे नहीं रखा है, टाइम आपको निकालना है। तो यहाँ से टाइम अगर हम निकालेंगे तो हमारा आ, ये आ गया ट्वेंटी डिवाइडेड बाय टेन, ये निकल कर आ गया आपका टाइम, यानी कि two seconds, t equals to two seconds. वहीं अगर इससे निकालें तो इससे देखिए सबसे पहले एस, तो एस आपको दे रखा है, एस हाँ ट्वेंटी है, ठीक है। यू आपको दे रखा है, यू तो वैल्यू ज़ीरो थी जिसकी वजह से पूरा ज़ीरो हो गया। हाफ ए, ए आपको क्या दे रखा था टेन और टी स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए इसको जब आप करेंगे तो ये बना आपका फाइव ज़ा, तो ये डिवाइड में जब जाएगा तो twenty divided by five equal to T square, ठीक है, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। अब देखिए T square equal to four आ गया, तो टी की value under root of four यानी कि टू, तो ये टू सेकेंड्स। तो आप देख पा रहे होंगे कि असल में आपका इससे भी सही आ रहा है और इससे भी सही आ रहा है। तो हम कौन सी यूज़ करें, तो जो करेक्ट वे है यूज़ करने का वो असल में आप ये भी यूज़ कर सकते हैं, बट असल में आपको ना डिस्टेंस दिया हुआ है और इसमें आप डिस्टेंस को कंसीडर ही नहीं कर रहे। वो बाई चांस की बात है कि आपका सही आंसर आ रहा है, बट यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर हम डिस्टेंस भी कंसीडर कर रहे हैं, तो मोर एक्यूरेट होगा कि अगर आप सेकेंड इक्वेशन यूज़ करें। क्यों? क्योंकि उसमें आप डिस्टेंस को भी इंक्लूड कर रहे हैं जो आपको क्वेश्चन में दिया है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, ये थोड़ा ग्राफ वाला है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्या कहता है, ये क्वेश्चन कहता है कि आपको स्पीड टाइम ग्राफ दे रखा है, इस तरीके से आपको स्पीड टाइम ग्राफ दे रखा है, वी टी ग्राफ, ठीक है। उसमें आपको थोड़ा सा ये देख रहे हैं, ये कर्व सा दे रखा है, यहाँ से जा रहा है एक कर्व ऐसे करके, ऐसे करके दे रखा है और ये जा रहा है ऐसे।
ये जो पॉइंट आपको दे रखा है, ये पॉइंट वाई एक्सिस में है आपका, ये आपकी वाई एक्सिस है, ये आपकी एक्स एक्सिस है। वाई एक्सिस में है सिक्स और ये जो पॉइंट यहाँ पर है ये आपको दे रखा है फोर। तो यानी कि ये टाइम है तो फोर सेकेंड्स और ये आपको स्पीड दे रखी है मीटर पर सेकेंड में। तो ये सिक्स जो है ये आपको दे रखा है मीटर पर सेकेंड, टाइम आपको सेकेंड्स में दे रखा है, ठीक है। तो आपने उसने बोला है कि how far does the car travel in the first four seconds, तो ज़ीरो से लेकर फोर तक यहाँ पे टाइम दे रखा है, फर्स्ट फोर सेकेंड में कितना जाएगा। तो वी टी ग्राफ का अंदर का एरिया आपको निकाल लेंगे, एरिया निकाल के दे देंगे तो आपको डिस्टेंस निकल जाएगा। तो फर्स्ट पार्ट में तो सिंपल एस आपका होगा एरिया अंडर द कर्व, ठीक है। अब एरिया किसका बनेगा, ये ट्रायंगल बन रहा है तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, ठीक है। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, half into base into height, ठीक है। अब हाफ बेस क्या दे रखा है आपको, बेस फोर है, हाइट क्या दे रखी है आपको सिक्स, ठीक है। तो डिस्टेंस आपका आ गया ट्वेल्व मीटर, ट्वेल्व मीटर निकल कर आ गया, ठीक है। Now second part, second part क्या रहा है कि आप बताइए यूनिफॉर्म मोशन है ना, which part of the graph represent the uniform motion of the car. अब देखिए यूनिफॉर्म मोशन में क्या होता था, आपकी स्ट्रेट लाइन आती थी, तो यूनिफॉर्म मोशन सिर्फ कब तक है, तब तक है जब आपका ज़ीरो से लेकर फोर सेकेंड। तो अगर आपको रिप्रेजेंट करना है तो ये रहा आपका यूनिफॉर्म मोशन, यहाँ पे जब आपका फोर है, यहाँ पे जब आपका सिक्स है, तो ये आपका रिप्रेजेंटेशन हो गया। ये आपकी वी है, ये आपका टी है जो सेकंड्स में दिया है, ये आपको मीटर पर सेकंड में दिया है, बस ये आपका रिप्रेजेंटेशन बन गया, ठीक है। चलिए अब नया थोड़ा लास्ट टॉपिक आता है आपका मोशन का, जो है आपका circular motion, ठीक है। Circular motion. अब circular motion क्या होता है? मोशन आपको पता है कि नॉर्मली आपकी एक ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन चेंज करे with respect to time and reference point. तो उसी तरीके से जो circular motion है, तो circular motion की ऑब्जेक्ट अगर कोई सर्कुलर पाथ में चल रहा है, ठीक है, कोई अगर सर्कुलर पाथ में कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है तो हम बोलेंगे कि वो circular motion कर रहा है। तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। तो डेफिनेशन होगा when body moves in circular path then it is said to be in circular motion. ठीक है, जब एक बॉडी एक सर्कुलर पाथ में चल रही है तब हम बोलेंगे कि वो circular motion में चल रही है। अब circular motion के लिए एक नोट है इम्पोर्टेंट। वो नोट क्या है? वो नोट ये है कि असल में circular motion में इन, आपकी जो डायरेक्शन है वो हर एक पॉइंट में चेंज होती है। जैसे कि लेट से यहाँ पर अगर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है, ठीक है, यहाँ से वो इस तरीके से चल रहा है, तो यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट आया तो यहाँ पे उसके लिए डायरेक्शन क्या है? उसके लिए डायरेक्शन है स्ट्रेट, बट यहाँ पे आया तो यहाँ पे उसकी डायरेक्शन ये है। तो हर एक पॉइंट में आप देख पा रहे होंगे हर एक पॉइंट में उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है, किसी भी पॉइंट में सेम डायरेक्शन नहीं रहती। ठीक है, तो ये यूनिकनेस होती है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट circular motion में चल रहा है। ठीक है, तो इसको लिख लेते हैं, in a circular motion body changes its direction at every point. हर एक पॉइंट में वो अपनी डायरेक्शन चेंज करता है। ठीक है, अब अगर हम स्पीड का फॉर्मूला बोले तो स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम। ठीक है, तो अगर हम circular motion में स्पीड का फॉर्मूला जानना चाहें तो circular motion में डिस्टेंस क्या कवर करेगा? अगर कोई एक ऑब्जेक्ट एक राउंड मार लेगा तो पूरा का पूरा एक डिस्टेंस होगा। तो एक राउंड जब उसने मारा मतलब कि पेरीमीटर ऑफ सर्कल, तो पेरीमीटर ऑफ सर्कल क्या होता है? पेरीमीटर ऑफ सर्कल हमें पता है कि टू पाई आर होता है, तो two pi r divided by time. तो ये आपको स्पीड का फॉर्मूला मिल गया किसके लिए? जब एक ऑब्जेक्ट circular motion में चल रहा है। ठीक है, तो ये आपका फॉर्मूला आ गया। अब देखिए क्या होता है, जो आप देख रहे हैं, जैसे लेट से आपने एक, आप यहाँ पे खड़े हैं, ठीक है, आपने ये रस्सी है और ये आपका स्टोन है, ठीक है, आप स्टोन को इस डायरेक्शन में घुमा रहे हैं, तो इस डायरेक्शन में घुमा रहे हैं तो ये इस तरीके से सर्कल बनाएगा। ठीक है, ये उसने सर्कल बनाया। अब जो फोर्स बाहर लग रही है, ये जैसे ये बाहर लग रही है कि अगर आप इसको बाई चांस छोड़ देंगे तो ये फोर्स कहाँ है, ये बाहर की तरफ लग रही है, तो इस फोर्स को हम बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ठीक है, वहीं अगर जो फोर्स आपकी इनवर्ड लग रही है आपकी तरफ, ठीक है, जो आपको फोर्स लग रही है कि आप घुमा पा रहे हो उसे, तो उस फोर्स को हम बोलते हैं सेंट्रीपेटल फोर्स, ठीक है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स होती है, सबसे पहले centripetal, centripetal force, it is a force which act towards center, ठीक है, सेंटर की तरफ जब लगती है, और सेंट्रीफ्यूगल आउटवर्ड, ठीक है, आउटवर्ड जो फोर्स लगती है वो होती है आपकी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। समझ आया? सेंट्रीफ्यूगल इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, सेंट्रीपिटल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो, अ, यूनिफॉर्म, अब यूनिफॉर्म circular motion देख लेते हैं कि यूनिफॉर्म circular motion क्या होता है। यूनिफॉर्म circular motion, तो यूनिफॉर्म circular motion की डेफिनेशन लिख लेते हैं। When body, when a body moving in a circular path at, at a constant speed, then the body is said to be in uniform circular motion. Uniform circular motion में तब हम बोलते हैं जब वो कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है, ठीक है, कांस्टेंट स्पीड से एक सर्कुलर पाथ में घूम रहा है, तो हम बोलेंगे यूनिफॉर्म circular motion, ठीक है। तो इसके बेसिस पे आप एक क्वेश्चन करेंगे, होमवर्क लिख लेते हैं आज का आपका। ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेंथ, ठीक है, पेज नंबर 113। ये बैक एक्सरसाइज का है, ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट से शुरू हो रहा है, ठीक है। An artificial satellite moving in a circular orbit of radius, ठीक है, ये वो वाला क्वेश्चन है। और एक क्वेश्चन आप करेंगे ग्राफ के बेसिस पे, ये मैं बना रहा हूँ ग्राफ। इसमें क्या करना है आपको, सबसे पहले ये आपको वी टी ग्राफ दे रखा है, ये आपकी वाई एक्सिस है, ये आपकी एक्स एक्सिस है, ठीक है। ये आपको वी टी और यहाँ पे टी दे रखा है, वी टी ग्राफ दे रखा है एक ऑब्जेक्ट का जो पहले स्ट्रेट चलता है, उसके बाद ऐसे चलता है और उसके बाद ऐसे चलता है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे जो वैल्यू, ये ज़ीरो है, ये वैल्यू है फोर, ये वैल्यू है एट, ये वैल्यू है टेन, ठीक है, ये आपको दे रखा है। और ये जो है ये आपको दे रखी है टू मान लीजिए, ठीक है, ये आपको टू सेक-, अ, टू मीटर पर सेकंड दे रखा है। अब आपको क्या निकालना है, इसको, इसको आप ओ मान लीजिए, और ये ज़ीरो भी है, असल में ओरिजिन भी है, ठीक है। ओ, इसको ए, इसको बी, इसको सी।
तो सबसे पहला पार्ट आपको क्या निकालना है, find the acceleration of the body at O to A, ठीक है, ओ टू ए में आपको एक्सेलरेशन निकालना है, ए टू बी में एक्सेलरेशन निकालना है एंड बी टू सी में आपको एक्सेलरेशन निकालना है, ठीक है। फिर second, find the distance travelled by the body from A to B. जब वो ए टू बी गया, मतलब ए टू बी जब वो गया तो आपको बताना है कि वो कितना डिस्टेंस ट्रैवल करा उसने ए टू बी में, ठीक है। एक तो ये पार्ट हो गया और एक आपको निकालना है find the total distance travelled by the body, ठीक है। टोटल डिस्टेंस उसने कितना चला वो आपको निकाल के देना है, ठीक है। तो चलिए ये आपके लिए होमवर्क हो गया और आज की वीडियो के लिए बस इतना ही।